इन्वर्मेंटल एक्टिविस्ट जूलिया हिल ने 15 सो वर्स पुराने कैलिफोर्निया रेडूड ट्री में रहने का फैसला किया। आपको ये जानकर आश्चर ये होगा कि जूलिया ने 738 दिनों तक उस पेंड में जीवा नियापन किया। जूलिया ने ये कदम इसलिए उठाया ताकि उस पेंड को पैसिपिक लंबर कंपनी दोरग नहीं काटा जा सके। आपको बता दूं कि पैसिपिक लंबर कंपनी एक बिल्डिंग मैटेरियल सप्लायर कंपनी है जो कि इस 15 सो पुराने पेंड को काटना चाहती थी। जूलिया ने रेडूड के पेंड पर 180 फीट की उचाई पर चड़ाई की तथा 624 फीट प्लेट फॉर्म पर रहने का फैसला किया ताकि इस पेंड को बचाया जा सके। जूलिया अपने पास रेडियो इंटर्व्यू के लिए एक सोलर फोन रखती थी। सरीर को गर्म रखने के लिए जूलिया खुद को स्लिपिंग बैग में कसकर लपेट लेती थी। अपने पूरे परिक्षण के दोरान जूलिया ने ठंडी बारिस और हवाओं का सामना किया। साथ ही साथ हेलिकोप्टर उत्पिडन कमपणी के सुरक्षा गार्डों द्वारा दस दिन की घेरा बंदी और बुस्से में लकड़ हारे द्वारा टराय धमकाने के प्रयासों का जमकर मुकाबला किया। साल 1999 में पैसिफिक लंबर कमपणी पेड़ को संरक्षित करने के लिए सहमत हुआ। फिर जूलिया पेड़ से उतरने के लिए सहमत हुए। जूलिया कुल 738 दीन तक उस पेड़ पर थी जो की सायद अपने आप में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है।